ये कोई पेड और स्पॉन्सर्ड रिव्यू नहीं है। इसमें प्रोडक्ट का सिलेक्शन उनकी परफॉर्मेंस, फीचर्स, यूज़र फीडबैक के बेसिस पर किया गया है। आई अश्योर यू ये हेल्प करेगा आपको एक बेस्ट प्रोडक्ट चूज़ करने में। Thanks for your support. क्या आप जानते हैं कि 40% लोग अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्रिंटर चूज़ नहीं कर पाते? या तो वो अपनी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा फीचर्स वाला प्रिंटर ले लेते हैं या फिर वो अपनी रिक्वायरमेंट से कम फीचर वाला प्रिंटर ले लेते हैं। तो हमेशा जब भी हम कभी प्रिंटर बाय करने जाते हैं तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए, जिससे हमें ये पता रहे कि आपकी जो नीड है उसके उसमें वो जो प्रिंटर है वो फिट बैठता है या नहीं बैठता है। तो कौन-कौन से फीचर्स होते हैं, जैसे कि आपका यूजेज क्या है, आप किस काम के लिए प्रिंटर यूज़ करना चाहते हैं, देन वो जो प्रिंटर है उसमें किस टाइप की टेक्नोलॉजी यूज़ हुई हुई है, देन उस प्रिंटर में आपको पर डे या मंथ में मिनिमम कितने पेजेस के प्रिंट निकालने होते हैं, कि उसके कौन से फीचर्स हैं, लाइक वो वायर्ड है या नॉन वायर्ड है, ये आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। देन इसके अलावा होती है कि उसमें फंक्शनैलिटी आपको क्या मिलेगी। दो टाइप के प्रिंटर होते हैं, एक में आपको सिर्फ प्रिंटिंग मिलेगी और एक में आपको प्रिंटिंग, कॉपिंग और स्कैनिंग तीनों फीचर्स मिलते हैं। देन इसके अलावा होता है कि उनका बजट कितना है। तो आज इस वीडियो में मैं आपके इन सारे सवालों के जवाब दूंगी और आपको बताऊंगी कि कौन सा सबसे अच्छा प्रिंटर है आपकी नीड के अकॉर्डिंग और आपको कैसे एक अच्छा प्रिंटर चूज़ करना चाहिए। वेलकम टू माय चैनल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे laser Printers के बारे में। अगर आपको लेज़र प्रिंटर ख़रीदना है तो सबसे पहले चीज़ है उसका यूजेज। जो laser Printers होते हैं वो जो बिगर एंटरप्राइजेस होते हैं या फिर जिनकी प्रिंटिंग की शॉप्स होती हैं उनके लिए ये परफेक्ट होते हैं, क्योंकि ये बजट में थोड़े ज़्यादा होते हैं, इनकी प्राइसिंग दूसरे printers के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। फंक्शंस हैं वो आपको इसमें बहुत सारे फंक्शंस मिलते हैं, लाइक इसके अंदर आपको प्रिंटिंग, स्कैनिंग, कॉपिंग, अगर आपको जो पेजेस हैं उसमें बोथ साइड प्रिंटिंग करनी है, जो डुप्लेक्स प्रिंटिंग की फंक्शन होता है वो करवाना है तो वो भी इसमें आपको ऑटोमेटिक फंक्शन मिलता है। इसके अलावा इन printers में आपको एडीएफ जो ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर होता है वो मिलता है। आपको अलग से खड़े होकर सारे पेजेस कॉपी करने के लिए ज़रूरत नहीं होती, वो अपने आप आपको डालना है उसके रैक में और वो अपने आप पेजेस लेता जाता है, प्रिंट करता जाता है, स्कैन भी करता जाता है। तो ये बहुत सारे फीचर्स होते हैं जो लेज़र प्रिंटर में मिलते हैं। तो अगर आपका इस टाइप का वर्क है तो आपको लेज़र प्रिंटर लेना चाहिए। देन इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि जो लेज़र प्रिंटर आप लेने जा रहे हैं उसमें कनेक्टिविटी किस टाइप की है। मोस्टली जो सारे laser Printers आते हैं वो वाईफाई से कनेक्ट हो सकते हैं, इनफैक्ट वो मल्टीपल डिवाइस से एक बार में कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये इसका मेन फीचर होता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपको कितने डिवाइसेस कनेक्ट करने हैं, वो भी इसमें लिमिटेशन आती है। अगर आपको थ्री फोर डिवाइसेस ही करने हैं तो वो आपकी Price को थोड़ा रिड्यूस कर सकता है। देन इसके अलावा है कि इसमें आपको जो स्पीड है वो कैसी मिलेगी। इसमें आपको बहुत अच्छी स्पीड मिलेगी। इसकी जो प्रिंटिंग की कॉस्ट होती है वो बहुत कम आती है।
लाइक uh, इसमें आप बोल सकते हैं कि सेवन टू ट्वेंटी पैसा ही इसकी जो पेजेस हैं उनकी प्रिंटिंग की कॉस्ट आती है। बट इसमें जो प्रिंटिंग के लिए टेक्नोलॉजी है वो आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि इसमें टोनर पाउडर यूज़ होता है। इसमें इंक जेट प्रिंटर या Ink Tank printers की तरह नहीं होता है, इसमें अलग तरीके से प्रिंटिंग होती है। तो जो प्रिंटिंग की क्वालिटी है वो इतनी अच्छी नहीं होती है कंपैरेटिवली Ink Tank और इंक जेट। तो अब मैं आपके साथ में उन laser printers की लिस्ट शेयर करूंगी जो इस वक्त मार्केट में सबसे अच्छे laser printers अवेलेबल हैं। ये जो मैंने लिस्ट प्रिपेयर की है ये बेस्ड है लोगों के रेटिंग्स, उनके रिव्यू, उनके फीडबैक्स, उन्होंने यूज़ करने के बाद में क्या फीडबैक्स दिए और इनकी जो प्राइसिंग है वो कितनी है। printers हैं इनके लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कराए हैं, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और अगर आप इन लिंक्स के थ्रू इन printers को बाय करेंगे तो आपको एक अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस में, मार्केट से भी कम प्राइस में ये printers ऑनलाइन मिल जाएंगे। और अब मैं आपके साथ में ये जो printers है उनकी one by one details share करूँगी। तो नंबर फाइव पे जो प्रिंटर है वो है सैमसंग कंपनी का प्रिंटर। इसमें आपको सिंगल फंक्शन ही मिलेगा, इसमें आप सिर्फ प्रिंटिंग ही कर सकते हैं, इसमें स्कैनिंग और कॉपिंग नहीं होगी। देन इसमें जो कनेक्टिविटी है वो वायर्ड कनेक्टिविटी है, इसमें आपको वाईफाई कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी। अब बात रही इसमें प्रिंटिंग टाइप कैसा मिलेगा, तो जो laser printers होते हैं उनमें आपको सिर्फ ब्लैक एंड वाइट प्रिंटिंग ही मिलती है और जो इसकी स्पीड है वो आपको बहुत अच्छी स्पीड मिलेगी। देन इसमें जो ड्यूप्लेक्स प्रिंटिंग सिस्टम है, जो पेजेस के बोथ साइड में प्रिंटिंग का सिस्टम है, वो इसमें ऑटोमेटिक मिलेगा। और ये जो प्रोडक्ट है this will cost you around ten thousand rupees. Now जो नंबर फोर पे है वो है ब्रदर्स कंपनी का laser Printer. ये मल्टी फंक्शन है, इसमें आपको प्रिंटिंग, स्कैनिंग, कॉपिंग मिलेगी। देन इसमें जो कनेक्टिविटी है वो वायर्ड है, इसमें वाईफाई नहीं मिलेगा। देन इसके अलावा जो इसकी स्पीड है वो आपको बहुत अच्छी मिलेगी, ब्लैक एंड वाइट प्रिंटिंग मिलेगी। और इसके अलावा इसमें जो ड्यूप्लेक्स प्रिंटिंग सिस्टम है वो ऑटोमेटिक अवेलेबल है। This product will cost you around thirteen thousand and eight hundred rupees. Now जो नंबर थ्री पे है वो है कैनन कंपनी का laser Printer. इसमें जो फंक्शंस है वो आपको सिंगल फंक्शन मिलेगा, ये सिर्फ प्रिंटिंग के काम का है, स्कैनिंग और कॉपिंग आप इसमें नहीं कर सकते हैं। देन इसकी जो कनेक्टिविटी है वो आपको वायर्ड कनेक्टिविटी मिलेगी और इसमें आपको जो प्रिंटिंग है ब्लैक एंड वाइट प्रिंटिंग मिलेगी, जिसमें स्पीड आपको बहुत अच्छी मिलेगी इसमें। एंड देन इसका जो ड्यूप्लेक्स प्रिंटिंग सिस्टम है वो मैनुअल है and this product will cost you around eleven thousand rupees. Now जो सेकंड नंबर पे है वो है अगेन ब्रदर कंपनी का laser Printer. इसमें जो फंक्शन है वो सिंगल फंक्शन है, ये इसका डिसएडवांटेज है, इसमें स्कैनिंग और कॉपिंग आपको नहीं मिलेगा। इसमें कनेक्टिविटी भी यूएसबी है, वाईफाई से कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। देन इसके अंदर आपको ब्लैक एंड वाइट पेजेस की प्रिंटिंग मिलेगी, स्पीड अच्छी मिलेगी।
Now जो नंबर वन पे है वो है एचपी कंपनी का लेज़र प्रिंटर। ये मल्टीफंक्शन है, इसमें आपको प्रिंटिंग, स्कैनिंग, कॉपिंग मिलेगी। इसमें भी आपको जो कनेक्टिविटी है वो दोनों मिलेगी। इसमें आपको वायर्ड कनेक्टिविटी भी मिलेगी, नॉन वायर्ड भी मिलेगी। तो ये इसका प्लस पॉइंट है कि इसको आप वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं। और इसमें जो प्रिंटिंग है वो ब्लैक एंड वाइट होगी, स्पीड बहुत अच्छी मिलेगी। बट इसका जो डुप्लेक्स प्रिंटिंग सिस्टम है वो इसमें मैनुअल है, ये ऑटोमेटिक डुप्लेक्स प्रिंट नहीं करता है। And this product will cost you around sixteen thousand and eight hundred rupees. See you, thanks for watching, bye bye.